अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my channel and welcome to another vlog. आज का जो व्लॉग है मेरा है कुकिंग के ऊपर, क्योंकि आज नाइन नवंबर था और मेरे हस्बैंड और मेरे बच्चे दोनों घर पे थे, तो ससुराल वाले तो ऑलरेडी घर पे ही होते हैं। तो मेरे बेटी ने फरमाइश की, मम्मा कि मेरे लिए हलवा बनाओ, ठीक है, और उसके लिए मैं मैं तैयार करूँगी आज सूजी का हलवा। तो अपने लिए बनाऊँगी जो srdioo ki sugat होती है, अंडा सूजी, अंडा सूजी की खीर अपने लिए वो रेडी करूँगी। तो मैं मेरा के लिए, मानो बिल्ली के लिए लूँगी suji ka hlwa, और घर में ऑलरेडी चिकन जो चने हैं वो बन रहे हैं। तो जो मैं और साथ मैंने सोचा cutlus थोड़े से बना लूँ। वो मेरा बेटा है ना बैंगन पसंद नहीं करता खाने के, शलजम बैंगन और ptatoo पसंद नहीं करता, तो मैंने कहा क्यों ना इसको कबाब की सूरत में खिलाई जाए। सो आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आप बस मेरे सारे इंग्रेडिएंट्स सुनते जाएं और आपने भी इन इंग्रेडिएंट्स पर अमल करके तो आपने भी अपने बच्चों को ऐसे ही खिलानी है बना के। सो स्टार्ट करते हैं। ये एक चूल्हे पे मैं चूल्हे पे बना रही थी बैंगन को, पहले उस चूल्हे के ऊपर रख के इसके छिलके वगैरह साफ़ कर लेने, और एक तरफ मैं ये जो आप ptatoo थे उनको मैंने बॉयल करके मैश कर लिया अलग बर्तन में, ठीक है। ये दोनों व्यू आप देख रहे हैं। इसमें नमक, मिर्च, हल्दी, थोड़ा सा बेसन डालना है ताकि जो टिक्कियाँ ना वो टूटे ना। बेसन को रोस्ट करके डालना है, बेसन को डायरेक्ट नहीं डालना। सो जो ही बैंगन वो हो जाएगा, गल जाएगा, उसको आपने इसके अंदर डाल के तो मैश कर लेना है हल्का हल्का ये। और नमक मिर्च इतनी यूज़ ज़्यादा तेज़ नहीं करनी क्योंकि बच्चे पर पता है आपको खाते नहीं हैं, उनके लिए आपने थोड़ी ही नमक मिर्च डाल रखनी है ताकि बच्चे जो बैंगन पसंद नहीं करते, ptatoo पसंद नहीं करते या जो टर्निप है शलजम पसंद नहीं करते, वो आराम से खा लेंगे। इन तीनों चीज़ों को बस बॉयल करके ना मैश कर लेना। ब्लैक पेपर, नमक मिर्च ऐड करनी है तो वो देखना बड़े अच्छे तरीके से खा लेंगे। तो एक साइड पर चने बन रहे थे और चनों की जब व्यू आपको देखा होगा, चनों की रेडी हो गई, मसाले वाले चने बनाए हैं, शोरबे वाले नहीं बनाए क्योंकि हमारे घर वाले ना अपनी मन मर्जी के मालिक है, उनका जैसा दिल करता है खाते हैं। तो बहुत से लोगों को देखा है काले चनों का शोरबा पीते हैं, बनाते हैं, लेकिन हमारे घर में भी चनों आज भुने चने ही खाए गए हैं। तो एक साइड पे ये मैंने ना जो है एक साइड पे चाश बना रही हूँ, वो जो अंडे suji ki sugat बनानी है srdioo की, और एक साइड पे हलवा बना रही हूँ अपनी बेटी के लिए, वो एक साइड पे वो बन रहा है। हलवा की तो रेसिपी बहुत ही आसान है। उसके अंदर आ, मैंने ना दोनों में शुगर कम यूज़ किया, गुड़ या शक्कर यूज़ की है। थोड़ी सी शक्कर डालेंगे, बस इतना ध्यान रखना है चाश में भी और इसके अंदर भी, सूजी वाले हलवे के अंदर भी। जो सूजी अगर एक कप होगी तो आपने दो कप चीनी लेनी है, और जो गुड़ होगा वो गुड़ आपने दो बड़े बड़े गट्ठे लेने हैं। अब मैं आपको अंदाजे से ही बता सकती हूँ, वो तो मैंने अंदर ऐड कर दी हैं। तो इसकी चाश तैयार होगी वो मैं आपको दिखाऊंगी। और जो इसकी इसके अंदर मैं इसको बस रोस्ट कर रही हूँ ताकि इसका कलर चेंज हो जाए, कच्ची ना रहे। तो कलर चेंज करते करते ही मेरी जो था हलवा था, पाँच दस मिनट की थी रेसिपी पाँच दस मिनट के अंदर मेरा रेडी हो गया था सब। सो इसके अंदर ऐड करेंगे पानी पानी के साथ ऐड करेंगे चीनी या गुड़ शक्कर, जो आपके बच्चे या फैमिली पसंद करती है आप उनको दें। इस मुकाम पे आके ना मेरा तैयार हो गई थी। अभी इतनी तैयार नहीं थी हुई, बस ना वो तार जिसे कहते हैं हाथ से चिपकने लग जाए, वो तार आपने देखनी है, वो बन रही है कि नहीं बन रही। जब वो तार बनने लगे तो आपने इसमें जो स्टार्ट में सूजी बनाई है ना, रोस्ट करके मैंने रखी है साइड पहले क्लिप में, वो आपने इसके अंदर ऐड करनी है। और इस जो सूजी है ये वाली हलवे वाली सूजी, इसके अंदर पानी ज़्यादा डालें ताकि सूजी अच्छे से गल जाए और बच्चे उन्हें अगर हलवा खाना है तो वो आराम से बैठ के खा लें। मेरे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह मीठा नमकीन मिर्चों वाला जैसा भी वो खा लेते हैं, बस वो बैंगन पसंद नहीं थे करते तो मैंने कहा बैंगन का बना लेते हैं, बैंगन की कटलस बना लेते हैं, वो भी बड़े अच्छे तरीके से खा लेंगे। तो ये I think हलवा मेरा रेडी हो गया, ये उसकी फ़ाइनल लुक थी और ये सूजी जो मैंने रोस्ट करके रखी है, इसमें मैंने अंडा बॉयल करके डाला है काट के, सूजी को रोस्ट किया है और ये गुड़ की चास बना रही हूँ। अब बस गुड़ की चास भी तैयार होने वाली है, फिर इसको भी इसके अंदर ऐड करके आपको उसकी फ़ाइनल लुक दिखाते हैं। तो आज आप ये ना समझें कोई मीठे का दिन था, मीठे का दिन नहीं था इंसान का जब दिल करे खा लेना चाहिए, क्या पता किस टाइम इंसान अल्लाह को प्यारा हो जाए। सो जब आपका दिल करे, जो चीज़ को दिल करे, आप तरसाएँ नहीं, आप बना के खा लें। अपने बच्चे जो आपकी आपसे फरमाइश करें, अपने बच्चों को बना के दें। ये अब चाश जो है रेडी हो गई थी, तो इसकी फ़ाइनल लुक थी। ये हलवे की भी फ़ाइनल लुक थी। इसमें गिरियाँ, बादाम और जो काजू, पिस्ता जो आप पसंद करते हैं, इलायची, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, जो भी पसंद करते हैं वो ऐड कर लें। ये देखिए अब चाश जो है बिल्कुल ना बर्तन के साथ चिपकने लग गई है। और मैंने इसके अंदर जो अपना पहले सूजी जो भुनी हुई थी, रोस्ट की थी, ज़्यादा रोस्ट नहीं करनी ब्लैक वाली, बस ब्राउन ब्राउन हो, वो हमने इसके अंदर ऐड करके फटाफट चूल्हा जो है ना बंद कर देना। और यकीन माने इसका इतना टेस्ट है ना, मेरे मुंह में अभी भी पानी आ रहा है। और ये फाइनल लुक देखें, ये ब्लैक चने एक साइड पे रखी है कोली में, एक साइड में हलवा, एक साइड पे वो अंडे और सूजी वाली खीर। और ये फाइनल लुक टिक्कियों की। टिक्कियों के कबाब कटलस इतने कमाल टेस्टी थे ना कि मेरे बच्चों ने केचप लगा के मिंट लगाया खाने में और खा के अगले कहते हैं मम्मा ये बहुत यमी बने हैं और नेक्स्ट टाइम फिर बनाना। बस जो बच्चे जिनकी माएँ परेशान हैं, हमारे बच्चे कुछ खाते नहीं, उन्हें सब्जियां इस तरीके से बना के दे दें। जो माएँ कहती हैं हमारे बच्चे सब्जियां पसंद नहीं करती, हमारे बच्चे मुंह नहीं लगाते, ये है वो है, उनको मुख्तलिफ़ तरीके से बना कर देना। क्यों नहीं खाते, खाते हैं मेरे बच्चे तो खाते हैं। ये जो कटलस है उनके फ़ाइनल लुक है।
तो और और मैं कोई इतनी ख़ास मेरी नहीं थी, आज नाइन नवंबर था, नमाज़ वगैरह पढ़ी, कपड़े वगैरह धोए। तो अल्लामा इकबाल की आज थी योम पैदाइश, वो आज के दिन पैदा हुए थे तो आपको पता ही है आलमी छुट्टी होती है आज के दिन। तो उन्होंने पाकिस्तान बनने का ख्वाब देखा, उनके भी पढ़ के उनकी डेथ हो गई है तो उन्हें भी ईसाले सवाब के लिए पढ़ के तो आप लोग बख्श दें एक दफ़ा, ताकि उनकी रूह को भी ना सुकून मिले। बकाया अपनी बहन के बस व्लॉग को फॉलो कर दिया करें, लाइक कर दिया करें मेरे चैनल को। मैं रोज़ आपके साथ अपनी वीडियो पूरे दिन की रूटीन जो है शेयर करती हूँ। सो और कुछ खास नहीं थी है, बस यही मेरी आज की रूटीन थी। इसके साथ ही अपनी बहन को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।